Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज का जो मेरा वीडियो है वो ना तो कनाडा, ना यूएस, ना ऑस्ट्रेलिया, ना यूके, ना तो स्टडी, ना इन कंट्रीज़ के किसी के विजिटर के बारे में है। तो आपको डिटेल में बताता हूँ कि वो किस कंट्री के बारे में है वी-, अ, मेरा जो वीडियो है। तो वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो और बेल बटन अपना जो है आइकॉन उसको ऑन कर दो, ताकि जो भी मेरे वीडियोस के नए अपडेट आए आपको मिल सकें। ये वीडियो जो मेरा है ज़्यादा लंबा नहीं है, एक शॉर्ट वीडियो है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जो भी पहले, अ, कैंडिडेट किसी कंट्रीज़ जाते थे, कनाडा वगैरह किसी अच्छी कंट्री में जाना, तो वो अपनी ट्रैवल हिस्ट्री बनाते थे। तो ट्रैवल हिस्ट्री होना एक काफ़ी ज़रूरी है अगर आप कनाडा, यूएस, ऑस्ट्रेलिया के लिए अप्लाई कर रहे हो, और स्पेशली अच्छी कंट्रीज़ की travel history, European travel history होना बहुत ज़रूरी है। तो उसी ट्रैवल हिस्ट्री के लिए एक बनाने के लिए एक गुड न्यूज़ है। russia तो सबने सब जानते हो, russia काफ़ी, अ, बड़ी कंट्री है, वीज़ा भी इजीली नहीं देता russia. लेकिन एक russia की नई अनाउंसमेंट आई है टूरिस्ट वीज़ा के लिए। नॉर्मली जो russia है वो वीज़ा टूरिस्ट को सिक्स मंथ्स का ही देता है, लेकिन जो स्टे देता है वो थर्टी डेज़ का देता है। लेकिन russia ने एक धमाकेदार जो है अनाउंसमेंट कर दी कि जो भी टूरिस्ट वहाँ जाते हैं वो tourist as a tourist six months वहाँ पर स्टे कर, कर सकते हैं। लेकिन सिक्स मंथ का स्टे की ज़रूरत नहीं है। लेकिन इससे एक होप ये है कि russia अब वीज़े जो है इंडिया को काफ़ी ज़्यादा देगा। और ये अनाउंसमेंट है इंडिया और अदर कंट्रीज़ के लिए है, स्पेशली इंडिया के लिए तो है ही है। तो अगर आप भी कनाडा का, ऑस्ट्रेलिया का या किसी और कंट्री का वीज़ा प्लान कर रहे हो, आपका पासपोर्ट ब्लैंक है, आप किस कहीं भी ट्रैवल नहीं किए किया है आपने, तो पहले आप अपनी ट्रैवल हिस्ट्री बनाइए। तो हमेशा हर वीडियो में मैं एडवाइस करता हूँ कि आप टूरिस्ट जा रहे हो तो थोड़ी बहुत ट्रैवल हिस्ट्री होना ज़रूरी है। अगर आपका कोई ब्लड रिलेशन आपको या कोई स्ट्रॉन्ग स्पॉन्सरशिप इन्विटेशन वहाँ से नहीं है, तो ये काफ़ी, अ, अच्छी अपॉर्चुनिटी है। जो भी ट्रैवल पे जाना चाहते हैं, टूरिस्ट वीज़ा लगवाना चाहते हैं, तो russia का वीज़ा लगवा के आप अपनी, अ, फ़ाइल जो है प्रेजेंट कर सकते हो। उससे काफ़ी ज़्यादा फ़ाइल आपकी स्ट्रॉन्ग होती है। तो आज की वीडियो के लिए मैं इतना ही। नेक्स्ट वीडियो लेकर जल्दी ही आऊँगा। अगर आपने भी russia का वीज़ा अप्लाई करना है तो आप भी हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। Thank you.